हाय हेलो नमस्ते फ्रेंड्स, आज के Rail Karwaan में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। आज की वीडियो में हम जानेंगे कि ट्रेनों का हॉल्ट अधिकतर स्टेशनों पर दो मिनट होता है। दो स्टेशनों के बीच की कम से कम दूरी 20 किलोमीटर होती है। इसे एक मिनट और बढ़ाकर तीन मिनट करने और बीच में गति में मामूली वृद्धि करके इसे क्यों बराबर नहीं किया जा सकता? तो आज की पूरी वीडियो इसी के ऊपर होने वाली है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। तो चलिए आज का Rail Karwaan शुरू करते हैं। कृपया ध्यान दीजिए, अधिकतर ट्रेनों का हॉल्ट दो मिनट का होता जरूर है, लेकिन उनके रूट में पड़ने वाले अधिकतर स्टेशनों पर नहीं, बल्कि कुछ स्टेशनों पर ही। अधिकतर स्टेशनों पर यह हॉल्ट पाँच मिनट का होता है और कुछ कुछ स्टेशनों पर 10 से लेकर 20 मिनट तक का भी हो सकता है। उदाहरण के लिए कुछ लंबी दूरी की ट्रेनों का हॉल्ट समय टाइम टेबल में देखा जा सकता है, या जिन ट्रेनों से आप अधिकतर सफ़र करते हैं उनके हॉल्ट भी चेक कर सकते हैं। अब सोचिए, किसी भी ट्रेन के रास्ते में बहुत से स्टेशन पड़ते हैं, लेकिन ट्रेन अलग-अलग स्टेशनों पर अलग-अलग समय के लिए रुकती है। बहुत से छोटे स्टेशनों पर तो रुकती ही नहीं है, कहीं-कहीं सिर्फ एक मिनट के लिए ही रुकती है, तो वहीं कुछ बड़े स्टेशनों पर आधा घंटा भी खड़ी रहती है। दरअसल यात्री गाड़ी के समय का निर्धारण यात्री आवश्यकताओं की पूर्ति के आधार पर किया जाता है। फिर इस समय का विवरण सार्वजनिक समय सारिणी मतलब टाइम टेबल में दिया जाता है। इसे रेल उपयोगकर्ता परामर्शदात्री समितियों, डाक विभाग, मंडलों तथा जनता से प्राप्त सुझावों के आधार पर मुख्यालय परिचालन शाखा में तैयार किया जाता है। और रही बात स्टेशनों के बीच ट्रेन की गति में वृद्धि करने की, तो ऐसा नहीं है कि ट्रेन कम समय के लिए स्टेशन पर रुकी तो अब आगे सेक्शन में धीमी चलेगी, या ज़्यादा देर तक रुकी तो अब समय बचाने के लिए बहुत तेज गति से जाएगी। दरअसल सभी ट्रेनें पहले से ही सेक्शन में लगाए गए विभिन्न गति प्रतिबंधों का पालन करते हुए सेक्शन के लिए निर्धारित की गई अधिकतम स्पीड से चलती है, जिसे अधिकतम अनुमेय गति या मैक्सिमम परमिसिबल स्पीड कहा जाता है। तभी तो कुछ ट्रेनें समय से पहले भी पहुंचती हैं, लेकिन हॉल्ट समय बढ़ाया जाए तो भी इसमें और ज़्यादा गति बढ़ाने की कोई गुंजाइश नहीं है। उम्मीद करते हैं कि अब आप लोग समझ गए होंगे कि ट्रेनों का हॉल्ट अधिकतर स्टेशनों पर दो मिनट होता है। दो स्टेशनों के बीच की कम से कम दूरी 20 किलोमीटर होती है। इसे एक मिनट और बढ़ाकर तीन मिनट करने और बीच में गति में मामूली वृद्धि करके इसे क्यों बराबर नहीं किया जा सकता। अगर आज की वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो आप इस वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। तो फिर मिलेंगे किसी दूसरी वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।